हमारे साथ मौजूद हैं आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता संजय सिंह जी। संजय जी, आपको बहुत बहुत बधाई, आपकी पार्टी ने पंजाब में बेहतरीन प्रदर्शन किया। इस प्रदर्शन के पीछे कौन सा मंत्र था जो इतना जबरदस्त प्रदर्शन सामने आया?
देखिए, इसमें कोई मंत्र नहीं कह सकते आप, लेकिन बल्कि ये जरूर आप कह सकते हैं कि अरविंद केजरीवाल का जो मॉडल ऑफ गवर्नेंस है, अरविंद केजरीवाल का जो नेतृत्व है, उसकी स्वीकार्यता पूरे देश में बढ़ रही है। पूरे पंजाब के अभियान में गांव-गांव में केजरीवाल की गारंटी के नाम पर फ्री बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य, वो मॉडल जो दिल्ली में हकीकत करके दिखाया है अरविंद केजरीवाल ने, उसको गांव-गांव तक पहुंचाया गया। मुख्यमंत्री के चेहरे पर भगवंत मान जी को जब सामने किया गया तो आपने देखा होगा जबरदस्त उत्साह पंजाब के लोगों में दिखा। आठ साल की भगवंत मान की जो ईमानदारी की राजनीति एक सांसद के तौर पे रही है, उस पर लोगों ने अपना प्यार और समर्थन दिया। कार्यकर्ताओं का पांच साल पिछले चुनाव के बाद लगातार मेहनत रही, विधायकों की मेहनत रही, सारी लीडरशिप ने वहां पर काम किया। केजरीवाल जी ने रैलियां, सभाएं, कार्यक्रम वहां लगातार जाके किया और एक बड़ी मेहनत के बाद आज इतना बड़ा जन समर्थन मिला है। देश की चौथी पार्टी भारत के इतिहास में बन गई आम आदमी पार्टी, जिसकी दो राज्यों में सरकार है। आम आदमी पार्टी इस चुनाव में एक राष्ट्रीय विकल्प के रूप में उभरी है और मैं ये जरूर कह सकता हूं कि आम आदमी पार्टी के फुटप्रिंट्स आपको कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक मिल जाएंगे, कहीं कम कहीं ज्यादा, लेकिन केजरीवाल की लीडरशिप को लोग अप्रिसिएट करते हैं, उनके शिक्षा स्वास्थ्य के मॉडल को अप्रिसिएट करते हैं, उनके मॉडल ऑफ गवर्नेंस को अप्रिसिएट करते हैं और लोग चाहते हैं कि हमारे राज्य में भी ऐसी व्यवस्था हो।
जाहिर सी बात है कि पंजाब की जो जनता है उसने एक बड़ी जिम्मेदारी आप लोगों के हाथों में सौंपी है। आ, आम आदमी पार्टी ऐसा क्या करने जा रही है जो पिछली सरकारों से जुदा और अलग होगा?
देखिए, हमने कहा कि जो हमारा शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी का काम है, जो हमने दिल्ली में करके दिखाया है, उसमें कुछ चीजें हमने जोड़ी भी है पंजाब में। जैसे महिलाओं के सशक्तिकरण की बातें बहुत की जाती हैं, लेकिन उनको सशक्त आप बनाएंगे कैसे? उनके हाथ में कुछ पैसे दीजिए आप, तो एक हजार रुपए माताओं बहनों के लिए प्रति माह देने की योजना पंजाब में केजरीवाल की गारंटी के नाम पे हम लोगों ने घोषित की थी। इसके अलावा लॉ एंड ऑर्डर एक बहुत बड़ी चुनौती है पंजाब के अंदर। नशा मुक्ति एक बहुत बड़ी चुनौती है। पंजाब की जवानी को बर्बाद किया पॉलिटिकल पार्टीज ने, कांग्रेस हो, अकाली दल हो, तमाम जब इनके शासन रहे, नशे का बिल्कुल एक जबरदस्त व्यापार वहां पे चलाया। तो इन सारी चीजों से अच्छा काम करके और पंजाब को एक नशा के जो जाल में फंसा हुआ उससे मुक्ति दिलानी है, रोजगार दिलाना है और जो वादे हम लोगों ने किए हैं उसको जमीन पे पूरा करके दिखाएंगे।
उत्तर प्रदेश में आप लोगों ने अपने प्रत्याशी उतारे थे, वैसा परफॉर्मेंस या वैसे रिजल्ट सामने नहीं आए, क्या वजह मानते हैं और किस क्या सोच के प्रत्याशी उतारे गए थे?
देखिए, आपको एक राज्य में 403 सीटें हैं, पहली बार हम उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ रहे थे और मैं तो कहता हूं यही बहुत बड़ी उपलब्धि है कि हम लगभग सारी सीटों पे उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़े। आ, दो साल के अंदर हमने एक प्रमुख विपक्षी दल की भूमिका यहां पे निभाई, तमाम मुकदमे हमारे ऊपर हुए, तमाम एफ आई आर हुई, लेकिन बावजूद इसके हम लोग लड़ते रहे। आम आदमी पार्टी का पर्चा, पोस्टर, झंडा, बैनर गांव-गांव में पहुंचा। पहला चुनाव था, हमारे ऊपर तुरंत लोग विश्वास नहीं कर पाए, कोई बात नहीं, जाति धर्म की राजनीति में उलझा हुआ प्रदेश है, शिक्षा पे, स्वास्थ्य पे, बिजली पे, पानी पे लाने में थोड़ा समय लगेगा, हम उसके लिए तैयार हैं और तैयार होके ही आए थे। हमने पूरे चुनाव में कहीं नहीं दावा किया कि हमारी इतनी सीटें आ रही हैं, उतनी सीटें आ रही हैं। जो परिणाम जनता ने दिया है उसको हृदय से स्वीकार करते हुए उत्तर प्रदेश में आगे भी जम के काम करेंगे और मुझे पूरा यकीन है कि जाति धर्म की राजनीति से ऊपर उठकर हमारे केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस पे, दिल्ली मॉडल पे उत्तर प्रदेश की जनता भी आने वाले दिनों में वोट करेगी।
आखिरी सवाल संजय जी कि अब जो कि दो स्टेट में आपकी सरकार है, आने वाले दिनों में और भी बड़े चुनाव होने हैं, पार्लियामेंट्री Election होने हैं, उसके लिए क्या खाका सोचते हैं अपने जहन में आम आदमी पार्टी?
देखिए, चौबीस के लिए क्या रणनीति बनेगी ये तो हमारा राष्ट्रीय नेतृत्व बैठ के पूरा तय करेगा, लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूं कि आज पंजाब की जीत के बाद एक राष्ट्रीय विकल्प के रूप में आम आदमी पार्टी उभर कर पूरे देश में फैलेगी, इसका विस्तार होगा। जो हमारे समर्थकों की संख्या या आप कह लीजिए कि चाहने वालों की संख्या कुछ सीमित है, वो अब बहुत तेजी के साथ इतने बड़े पैमाने पर बढ़ेगी कि वो आपको चुनावी परिणाम में भी दिखेगा।
जी धन्यवाद। ये संजय सिंह जिन्होंने साफ कहा कि आम आदमी पार्टी बड़े कैनवास पे उभर के आई है और आने वाले चुनाव में और भी आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। कैमरामैन अंकित के साथ तंसीम हैदर, लखनऊ, आज तक।